आज हम लोग कक्षा दसवीं की samajik vigyan की भूगोल की पाठ्यपुस्तक समकालीन भारत भाग दो के प्रथम अध्याय संसाधन एवं विकास के बारे में चर्चा करेंगे। आशा करता हूँ कि इस चर्चा के उपरांत आप सभी संसाधन की एक नई परिभाषा जान सकेंगे, प्रकृति, प्रौद्योगिकी और संस्थाओं के मध्य अंतर संबंध को जान सकेंगे, संसाधनों के वर्गीकरण के बारे में जान सकेंगे, संसाधन विकास के बारे में समझेंगे, सतत पोषणीय विकास की अवधारणा के बारे में आप अपना ज्ञान विस्तार कर पाएंगे और प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन के महत्व को जानेंगे। क्या आप उन वस्तुओं के नाम बता सकते हैं जो गांव और शहरों में हमारे जीवन को आराम पहुंचाते हैं? ऐसे वस्तुओं की एक सूची तैयार करें और इनको बनाने में प्रयोग होने वाले पदार्थों का नाम बताएं। आइए अब हम चर्चा करते हैं कि संसाधन क्या है। वैसे तो आप सबने पिछली कक्षाओं में भी संसाधन की परिभाषा पढ़ी है, किंतु यहाँ आप संसाधन की एक विस्तृत परिभाषा पढ़ेंगे। हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जाती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, एक संसाधन है। यहाँ आपने संसाधन की परिभाषा का एक नया आयाम पढ़ा। कोई भी वस्तु संसाधन तभी बन सकती है जब हमारे पास प्रौद्योगिकी उपलब्ध हो, वो वस्तु आर्थिक रूप से संभाव्य हो और सांस्कृतिक रूप से मान्य हो। आइए अब हम बात करते हैं कि किसी भी वस्तु के संसाधन बनने की प्रक्रिया में प्रकृति, प्रौद्योगिकी और संस्थाओं के मध्य क्या अंतर संबंध है। हमारे पर्यावरण में उपलब्ध वस्तुओं की रूपांतरण प्रक्रिया प्रकृति, प्रौद्योगिकी और संस्थाओं के पारस्परिक क्रियात्मक संबंध में निहित है। मानव प्रौद्योगिकी द्वारा प्रकृति के साथ क्रिया करते हैं और अपने आर्थिक विकास की गति को तेज करने के लिए संस्थाओं का निर्माण करते हैं। ये त्रिकोणीय चित्र हमें यह बताता है कि आज जो भी संसाधन हम उपयोग करते हैं उन सभी का आधार हमारी प्रकृति है। प्रकृति से मिली वस्तुओं का मानव संसाधन में शोध और अध्ययन किया जाता है और उसके संभावी उपयोग की जानकारी प्राप्त करते हैं।
वस्तुओं के संभावी उपयोग के आधार पर ऐसी तकनीक विकसित की जाती है जिसका प्रयोग करके हम उस वस्तु को संसाधन में परिवर्तित करते हैं। इस त्रिकोणीय चित्र के मध्य में मानव को रखा गया है, क्योंकि मानव में ही इन सभी क्रियाओं को कार्यान्वित करता है। क्या आप भी अन्य बहुत से लोगों की तरह संसाधनों को प्राकृतिक उपहार समझते हैं? ऐसा नहीं है। संसाधन मानवीय क्रियाओं का परिणाम है। मानव स्वयं संसाधनों का महत्वपूर्ण हिस्सा है। वे पर्यावरण में पाए जाने वाले पदार्थों को संसाधनों में परिवर्तित करते हैं तथा उन्हें प्रयोग करते हैं। अब हम संसाधनों के प्रकार के बारे में चर्चा करेंगे। आइए इस संसाधन के वर्गीकरण की चर्चा करते हैं। इन संसाधनों का वर्गीकरण निम्न प्रकार से किया जा सकता है। उत्पत्ति के आधार पर जैव और अजैव, समाप्यता के आधार पर नवीकरण योग्य और अनवीकरण योग्य, स्वामित्व के आधार पर व्यक्तिगत, सामुदायिक, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय, विकास के स्तर के आधार पर संभावी, विकसित, भंडार और संचित कोष। आइए अब हम संसाधन के वर्गीकरण की चर्चा विस्तार से करते हैं। उत्पत्ति के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, जैव संसाधन और अजैव संसाधन। जैव संसाधन इन संसाधनों की प्राप्ति जीवमंडल से होती है और इनमें जीवन व्याप्त है, जैसे मनुष्य, वनस्पति जात, प्राणी जात, मत्स्य जीवन, पशुधन आदि। अजैव संसाधन वे सारे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बने हैं अजैव संसाधन कहलाते हैं। उदाहरणार्थ चट्टानें और धातुएं। संसाधन का वर्गीकरण का अगला आधार है समाप्यता का आधार। समाप्यता के आधार पर संसाधनों को दो वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है, नवीकरण योग्य संसाधन और अनवीकरण योग्य संसाधन। नवीकरण योग्य संसाधन वे संसाधन हैं जिन्हें भौतिक, रासायनिक या यांत्रिक प्रक्रियाओं द्वारा नवीकृत या पुनः उत्पन्न किया जा सकता है। उन्हें नवीकरण योग्य अथवा पुनः पूर्ति योग्य संसाधन कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर सौर तथा पवन ऊर्जा, जल, वन व वन्य जीवन, इन संसाधनों को सतत अथवा प्रवाह संसाधनों में विभाजित किया जाता है।
अनवीकरण योग्य संसाधन। इन संसाधनों का विकास एक लंबे भूवैज्ञानिक अंतराल में होता है। खनिज और जीवाश्म ईंधन इस प्रकार के संसाधनों के उदाहरण हैं। इनके बनने में लाखों वर्ष लग जाते हैं। इनमें से कुछ संसाधन जैसे धातुएँ पुनः चक्रीय हैं और कुछ संसाधन जैसे जीवाश्म ईंधन अचक्रीय हैं। वह एक बार के प्रयोग के साथ ही खत्म हो जाते हैं। आइए अब हम स्वामित्व के आधार पर संसाधनों का वर्गीकरण की चर्चा करते हैं। स्वामित्व के आधार पर संसाधनों को चार वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है। व्यक्तिगत संसाधन, सामुदायिक स्वामित्व वाले संसाधन, राष्ट्रीय संसाधन और अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। आइए अब एक एक कर इन सब के बारे में विस्तार में चर्चा करते हैं। व्यक्तिगत संसाधन। संसाधन निजी व्यक्तियों के स्वामित्व में भी होते हैं। बहुत से किसानों के पास सरकार द्वारा आवंटित भूमि होती है, जिसके बदले में वे सरकार को लगान चुकाते हैं। गाँव में बहुत से लोग भूमि के स्वामी भी होते हैं और बहुत से लोग भूमिहीन होते हैं। शहरों में लोग भूखंड, घरों व अन्य जायदाद के मालिक होते हैं। बाग, चारागाह, तालाब और कुओं का जल आदि संसाधनों के निजी स्वामित्व के कुछ उदाहरण हैं। व्यक्तिगत संसाधन को ज़्यादा बेहतर से समझने के लिए आप अपने परिवार के संसाधनों की एक सूची तैयार कीजिए। स्वामित्व के आधार पर संसाधनों का अगला वर्गीकरण है सामुदायिक स्वामित्व वाले संसाधन। ये संसाधन समुदाय के सभी सदस्यों को उपलब्ध होते हैं। गाँव की शामिलात भूमि जैसे चारण भूमि, श्मशान भूमि, तालाब इत्यादि और नगरीय क्षेत्रों की सार्वजनिक पार्क, पिकनिक स्थल और खेल के मैदान वहाँ रहने वाले सभी के लिए उपलब्ध हैं। स्वामित्व के आधार पर संसाधनों का अगला वर्गीकरण है राष्ट्रीय संसाधन। राष्ट्रीय संसाधन तकनीकी तौर पर देश में पाए जाने वाले सारे संसाधन राष्ट्रीय हैं। देश की सरकार को कानूनी अधिकार है कि वह व्यक्तिगत संसाधनों को भी आम जनता के हित में अधिग्रहित कर सकती है। आपने देखा होगा कि सड़कों, नहरें और रेल लाइनें व्यक्तिगत स्वामित्व वाले खेतों में बनी हुई हैं। शहरी विकास प्राधिकरणों को सरकार ने भूमि अधिग्रहण का अधिकार दिया हुआ है।
सारे खनिज पदार्थ, जल संसाधन, वन, वन्य जीवन, राजनीतिक सीमाओं के अंदर सारी भूमि और 12 समुद्री मील, जो कि 22.2 किलोमीटर है, तक महासागरीय क्षेत्र, जो कि भूभागीय समुद्र की हम बात करते हैं, वह इसमें पाए जाने वाले संसाधन राष्ट्र की संपदा हैं। स्वामित्व के आधार पर संसाधनों का अगला वर्गीकरण है अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ संसाधनों को नियंत्रित करती हैं। तटरेखा से 200 समुद्री मील की दूरी, जिसे अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहते हैं, से परे खुले महासागरीय संसाधनों पर किसी देश का अधिकार नहीं है। इन संसाधनों को अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की सहमति के बिना उपयोग नहीं किया जा सकता। क्या आप जानते हैं कि भारत के पास अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र से दूर हिंद महासागर में इसकी तलहटी से मैग्नीज ग्रंथियों का खनन करने का अधिकार है? इसी प्रकार आप कुछ अन्य अंतर्राष्ट्रीय संसाधनों की पहचान करें। विकास के स्तर के आधार पर संसाधनों के वर्गीकरण की चर्चा करेंगे। विकास के स्तर के आधार पर संसाधनों के चार प्रकार हैं: संभावी संसाधन, विकसित संसाधन, भंडार तथा संचित कोष। संभावी संसाधन, यह वे संसाधन हैं जो किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं परंतु इनका उपयोग नहीं किया गया है। उदाहरण के तौर पर भारत के पश्चिमी भाग, विशेषकर राजस्थान और गुजरात में पवन और सौर ऊर्जा संसाधनों की अपार संभावना है, परंतु इनका सही ढंग से विकास नहीं हुआ है। विकास के स्तर के आधार पर संसाधनों का अगला वर्गीकरण है विकसित संसाधन। विकसित संसाधन वे संसाधन होते हैं जिनका सर्वेक्षण किया जा चुका है और उनके उपयोग की गुणवत्ता और मात्रा निर्धारित की जा चुकी है। विकसित संसाधन कहलाते हैं। संसाधनों का विकास प्रौद्योगिकी और उनकी संभाव्यता के स्तर पर निर्भर करता है। विकास के स्तर के आधार पर संसाधनों का अगला वर्गीकरण है भंडार। पर्यावरण में उपलब्ध वे पदार्थ जो मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं, परंतु उपयुक्त प्रौद्योगिकी के अभाव में उसकी पहुँच से बाहर हैं, भंडार में शामिल हैं।
उदाहरण के लिए जल दो गैसों हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का यौगिक है। हाइड्रोजन ऊर्जा का मुख्य स्रोत बन सकता है, परंतु इस उद्देश्य से इसका प्रयोग करने के लिए हमारे पास उन्नत तकनीकी ज्ञान नहीं है। विकास के स्तर के आधार पर संसाधनों का अगला वर्गीकरण है संचित कोष। संचित कोष यह संसाधन भंडार का ही हिस्सा है, जिन्हें उपलब्ध तकनीकी ज्ञान की सहायता से प्रयोग में लाया जा सकता है, परंतु इनका उपयोग अभी आरंभ नहीं हुआ है। इनका उपयोग भविष्य में आवश्यकता पूर्ति के लिए किया जा सकता है। नदियों के जल को विद्युत में पैदा करने में प्रयुक्त किया जा सकता है, परंतु वर्तमान समय में इसका उपयोग सीमित पैमाने पर ही हो रहा है। इस प्रकार बांधों में जल, वन आदि संचित कोष हैं, जिनका उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। तो बच्चों, अभी हमने संसाधन के वर्गीकरण की विस्तार से चर्चा की। आइए अब हम संसाधन के विकास के बारे में चर्चा करते हैं। संसाधनों का विकास। संसाधन जिस प्रकार मनुष्य के जीवन यापन के लिए अति आवश्यक है, उसी प्रकार जीवन की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए भी महत्वपूर्ण है। ऐसा विश्वास किया जाता है कि संसाधन प्रकृति की देन है। परिणामस्वरूप मानव ने इनका अंधाधुंध उपयोग किया है, जिससे निम्नलिखित मुख्य समस्याएं पैदा हो गई हैं। कुछ व्यक्तियों के लालचवश संसाधनों का ह्रास, संसाधन समाज के कुछ ही लोगों के हाथ में आ गए हैं, जिससे समाज दो हिस्सों संसाधन संपन्न एवं संसाधनहीन अर्थात अमीर और गरीब में बट गया। संसाधनों के अंधाधुंध शोषण से वैश्विक पारिस्थितिकी संकट में आ गई है, जैसे भूमंडलीय तापन, ओजोन परत अवक्षय, पर्यावरण प्रदूषण और भूमि निम्नीकरण आदि। कल्पना करें कि तेल संसाधन खत्म होने पर इनका हमारी जीवन शैली पर क्या प्रभाव पड़ेगा। घरेलू और कृषि संबंधित अपशिष्ट को पुनः चक्रण करने के बारे में लोगों के विचार जानने के लिए अपने मोहल्ले अथवा गांव में एक सर्वेक्षण करें।
लोगों से प्रश्न पूछें कि उनके द्वारा उपयोग में लाए जाने वाले संसाधनों के बारे में वे क्या सोचते हैं, अपशिष्ट और उसके उपयोग के बारे में उनका क्या विचार है और अपने परिणामों का समुचित चित्र कोलाज तैयार करें। मानव जीवन की गुणवत्ता और विश्व शांति बनाए रखने के लिए संसाधनों का समाज में न्याय संगत बंटवारा आवश्यक है। यदि कुछ ही व्यक्तियों तथा देशों द्वारा संसाधनों का वर्तमान दोहन जारी रहता है तो हमारी पृथ्वी का भविष्य खतरे में पड़ सकता है। इसलिए हर तरह के जीवन का अस्तित्व बनाए रखने के लिए संसाधनों के उपयोग की योजना बनाना अति आवश्यक है। सतत अस्तित्व सही अर्थ में सतत पोषणीय विकास का ही एक हिस्सा है। आइए हम चर्चा करते हैं कि सतत पोषणीय विकास क्या है। सतत पोषणीय आर्थिक विकास का अर्थ है कि विकास पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए हो और वर्तमान विकास की प्रक्रिया भविष्य की पीढ़ियों की आवश्यकता की अवहेलना ना करे। आइए अब हमसे जुड़ी एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे की चर्चा करते हैं। जून उन्नीस सौ बानवे में 100 से भी अधिक राष्ट्राध्यक्ष ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन में एकत्रित हुए। सम्मेलन का आयोजन विश्व स्तर पर उभरते पर्यावरण संरक्षण और सामाजिक आर्थिक विकास की समस्याओं का हल ढूँढने के लिए किया गया था। इस सम्मेलन में एकत्रित नेताओं ने भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन और जैविक विविधता पर एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया। रियो सम्मेलन में भूमंडलीय वन सिद्धांतों पर सहमति जताई और 21वीं शताब्दी में सतत पोषणीय विकास के लिए एजेंडा 21 को स्वीकृति प्रदान की। आइए अब हम बात करते हैं एजेंडा 21 क्या है। यह एक घोषणा है जिसे उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के शहर रियो डी जेनेरो में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और विकास सम्मेलन UNCED के तत्वाधान में राष्ट्राध्यक्षों द्वारा स्वीकृति दिया गया था।
इसका उद्देश्य भूमंडलीय सतत पोषणीय विकास हासिल करना है। यह एक कार्यसूची है जिसका उद्देश्य समान हितों, पारस्परिक आवश्यकताओं एवं सम्मिलित जिम्मेदारियों के अनुसार विश्व सहयोग के द्वारा पर्यावरणीय क्षति, गरीबी और रोगों से निपटना है। एजेंडा 21 का मुख्य उद्देश्य यह है कि प्रत्येक स्थानीय निकाय अपना स्थानीय एजेंडा 21 तैयार करे। सतत पोषणीय विकास के लक्ष्य को पूरा करने के लिए हमें अपने संसाधनों को नियोजित करने की आवश्यकता है। तो आइए अब हम ये जानते हैं कि संसाधन नियोजन क्या है और भारत जैसे देश के लिए संसाधन नियोजन क्यों ज़रूरी है। संसाधन नियोजन संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग के लिए नियोजन का एक सर्वमान्य रणनीति है। इसलिए भारत जैसे देश में जहां संसाधनों की उपलब्धता में बहुत अधिक विविधता है, यह और भी महत्वपूर्ण है। यहाँ ऐसे प्रदेश भी हैं जहाँ एक तरह के संसाधनों की प्रचुरता है, परंतु दूसरे तरह के संसाधनों की कमी है। कुछ ऐसे प्रदेश भी हैं जो संसाधनों की उपलब्धता के संदर्भ में आत्मनिर्भर हैं और कुछ ऐसे भी प्रदेश हैं जहां महत्वपूर्ण संसाधनों की अत्यधिक कमी है। उदाहरण के तौर पे झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ आदि प्रांतों में खनिजों और कोयले के प्रचुर भंडार हैं। अरुणाचल प्रदेश, वहाँ जल संसाधन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, परंतु मूल विकास की कमी है। राजस्थान में पवन और सौर ऊर्जा संसाधनों की बहुतायत है, लेकिन जल संसाधनों की कमी है। लद्दाख का शीत मरुस्थल देश के भागों को अलग-थलग कर पाता है। यहाँ पे प्रदेश सांस्कृतिक विरासत का धनी है, परंतु यहाँ जल, आधारभूत अवसंरचना तथा कुछ महत्वपूर्ण खनिजों की कमी है। इसलिए राष्ट्रीय, प्रांतीय, प्रादेशिक और स्थानीय स्तर पर संतुलित संसाधन नियोजन की आवश्यकता है। आप अपने राज्य में पाए जाने वाले संसाधनों की सूची तैयार करें और जिन महत्वपूर्ण संसाधनों की आपके राज्य में कमी है उनकी पहचान करें।
अभी हमने पढ़ा कि संसाधन नियोजन क्या होता है। आइए अब हम इस बात पर चर्चा करें कि संसाधन नियोजन कैसे किया जाता है। संसाधन नियोजन एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें निम्नलिखित सोपान हैं। देश के विभिन्न प्रदेशों में संसाधनों की पहचान कर उनकी तालिका बनाना, इस कार्य में क्षेत्रीय सर्वेक्षण, मानचित्र बनाना और संसाधनों का गुणात्मक एवं मात्रात्मक अनुमान लगाना व मापन करना है। दूसरा सोपान है संसाधन विकास योजनाएँ लागू करने के लिए उपयुक्त प्रौद्योगिकी, कौशल और संस्थागत नियोजन ढांचा तैयार करना। तृतीय सोपान है संसाधन विकास योजनाओं और राष्ट्रीय विकास योजना में समन्वय स्थापित करना। स्वाधीनता के बाद भारत में संसाधन नियोजन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए प्रथम पंचवर्षीय योजना से ही प्रयास किए गए। किसी क्षेत्र के विकास के लिए संसाधनों की उपलब्धता एक आवश्यक शर्त है, परंतु प्रौद्योगिकी और संसाधनों में तदनुरूपी परिवर्तनों के अभाव में मात्रा संसाधनों की उपलब्धता से ही विकास संभव नहीं है। देश में बहुत से क्षेत्र हैं जो संसाधन समृद्ध होते हुए भी आर्थिक रूप से पिछड़े प्रदेशों की गिनती में आते हैं। इसके विपरीत कुछ ऐसे भी प्रदेश हैं जो संसाधनों की कमी होते हुए भी आर्थिक रूप से विकसित हैं। तो प्यारे बच्चों, आपने आज की कक्षा में ये जाना कि संसाधन क्या है, संसाधनों के प्रकार की चर्चा की, सतत पोषणीय विकास की अवधारणा को समझा, संसाधन नियोजन क्या है और भारत जैसे देश के लिए संसाधन नियोजन क्यों आवश्यक है। अब ये जानने का वक्त आ गया है कि आपने क्या सीखा। तो आइए और इन प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश कीजिए। प्रश्न संख्या एक, हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, डैश कहलाती है। तो आपने चार ऑप्शंस में से पर्यावरण, संसाधन नियोजन, संसाधन, एजेंडा 21। तो आप कोशिश करें इन प्रश्नों के उत्तर देने के लिए। अगला प्रश्न है हमारा, डैश वे संसाधन हैं जिन्हें भौतिक, रासायनिक या यांत्रिक प्रक्रियाओं द्वारा नवीकृत या पुनः उत्पन्न किया जा सकता है।
आपके पास ऑप्शंस हैं नवीकरण योग्य संसाधन, अनवीकरण योग्य संसाधन, विकसित संसाधन या संचित कोष। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? स्वामित्व के आधार पर संसाधनों का वर्गीकरण है व्यक्तिगत संसाधन, राष्ट्रीय संसाधन, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन या नवीकरणीय संसाधन। प्रश्न संख्या चार, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन किस वर्ष में संपन्न हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार एक या 2020? प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है? संसाधन नियोजन एक सरल प्रक्रिया है, संसाधन नियोजन एक जटिल प्रक्रिया है, संसाधन नियोजन की भारत वर्ष में कोई आवश्यकता नहीं है, संसाधन नियोजन से संसाधन का ह्रास होता है। तो प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ कि इस अध्याय को बहुत अच्छे से आपने समझा होगा। इस अध्याय के अगले भाग में हम मृदा और मृदा अपरदन के बारे में चर्चा करेंगे। मृदा के कितने प्रकार हैं और मृदा अपरदन से कैसे हमें बचा जा सके, इन सब के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।